हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सलीम लैंगियान और आप देख रहे हैं SAM EDU HUB. तो दोस्तों, Haryana Clerk की नई भर्ती आ चुकी है, जैसा आपको पता चल चुका है कि ऑलरेडी, क्योंकि मैंने वीडियो बहुत लेट बना रहा हूं दोस्तों। उसके पीछे जो रीज़न है दोस्तों वो है, मैं बहुत ही विश्लेषण के साथ आप लोगों के लिए लेके आया हूं पूरी की पूरी डिटेल एक ही वीडियो के अंदर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं टोटल पोस्ट की अगर बात की जाए तो अड़तालीस सौ अट्ठावन है और जिस एडवर्टाइजमेंट का हमें इंतज़ार था बहुत लंबे समय से, वो एडवर्टाइजमेंट नंबर अब आ गया है दोस्तों पाँच दो हज़ार उन्नीस। उसके बाद अगर क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो दोस्तों इसके अंदर जो रखा गया है क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया, वो रखा गया है दोस्तों प्लस टू के अंदर आपके पास फर्स्ट डिवीज़न होने चाहिए, अगर नहीं है तो आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए। उसके अलावा जिसके पास कंप्यूटर का डिप्लोमा है उसको फ़ायदा होगा या नहीं होगा, और भर्ती के अंदर जो बड़े बदलाव किए गए हैं दोस्तों वो क्या-क्या हैं। तो अगर आपको पूरी वीडियो के बारे में अपडेट चाहिए दोस्तों तो बने रहें हमारे साथ शुरू से लेके अंत तक। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर पाँच दो हज़ार उन्नीस है और डेट ऑफ पब्लिकेशन आज की है, यानी कि बीस जून हो चुका है और इसकी ओपनिंग डेट रहेगी दोस्तों चौबीस जून को और लास्ट डेट है आठ जुलाई को। उसके बाद आप फीस दिन फीस के लिए आपको तीन दिन का रिलैक्सेशन मिलता है ग्यारह जुलाई तक। उसके बाद हम देखते हैं दोस्तों ये इसके अंदर इंपॉर्टेंट खबर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल वैकेंसी अड़तालीस सौ अट्ठावन दिखा रखा है यहाँ पे और चौबीस जून से लेकर आठ जुलाई तक भी दिखा रखा है और एडवर्टाइजमेंट नंबर पाँच दो हज़ार उन्नीस। उसके बाद अगर बात की जाए दोस्तों इसके अंदर पूरा का पूरा प्रोसीजर दिखा रहे हैं, यहाँ दिखा रखा है यहाँ पे कैसे कैसे आपको ऑनलाइन फिल करना है। इसके अलावा जितनी भी इंस्ट्रक्शन है हम आपको सारी की सारी डिटेल के अंदर बताने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार वैकेंसी के डिटेल। तो डिटेल ऑफ पोस्ट जो है आप इसको स्क्रीनशॉट करके रख सकते हैं, आप जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। टोटल पोस्ट कैटेगरी नंबर वन के लिए दोस्तों यहाँ पे रखी गई है अड़तालीस सौ अट्ठावन पोस्ट। अलग अलग कैटेगरी की अलग अलग पोस्ट है जिसके अंदर आप यहाँ पे डिटेल के अंदर देख सकते हैं। उसके बाद जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन रखी गई है दोस्तों वो प्लस टू या प्लस टू के अंदर आपके पास फर्स्ट डिवीजन या फिर आपके पास ग्रेजुएशन, यानी कि तीनों मांग रखी हैं दोस्तों। आपके पास प्लस टू है तो भी बहुत है, तो भी काफ़ी है आपके लिए। अगर आपके पास प्लस टू में फर्स्ट डिवीजन है तो भी ठीक है दोस्तों, अगर आपके पास ग्रेजुएशन है तो, तो भी ये सारी की सारी आपकी इक्विवेलेंट मानी गई हैं दोस्तों। इसके अंदर कोई कंपलसरी कंडीशन नहीं है कि आपके पास कंपल कंपलसरी ग्रेजुएशन होनी चाहिए या फिर आपके पास कंपलसरी प्लस टू के अंदर फर्स्ट डिवीजन होना चाहिए। आपके पास सिर्फ प्लस टू होनी चाहिए दोस्तों, यहाँ पे इसका मतलब ये है। उसके बाद है दोस्तों हिंदी संस्कृत की आपको नॉलेज होनी चाहिए स्टैंड मैट्रिक स्टैंडर्ड तक। उसके बाद आपकी जो एज का क्राइटेरिया बनाया है वो बनाया है दोस्तों सत्रह से लेके बयालीस ईयर तक और पे स्केल आप देख सकते हैं बावन सौ से बीस दो सौ प्लस उन्नीस सौ ग्रेड पे रहेगा दोस्तों। उसके बाद लेवल टू एफ पी एल के अंदर उन्नीस नौ सौ के अंदर आएगा दोस्तों। जो एज की रिलैक्सेशन है दोस्तों वो आपको पता ही है, एस सी कैटेगरी को और बी सी ए और बी सी बी को अब जो नया संशोधन हो गया है दोस्तों, उसके अकॉर्डिंग पाँच साल की तीनों के लिए एज रिलैक्सेशन रहेगी और पीडब्ल्यूडी के जो जनरल कैंडिडेट हैं उनको दस साल की और जो पीडब्ल्यूडी के अंदर एससी बीसी के कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनको पंद्रह साल की रिलैक्सेशन रहेगी दोस्तों। उसके बाद आपको एक्स सर्विसमैन के लिए तीन साल की मिलिट्री सर्विस के अकॉर्डिंग उनको परमिसिबल रहती हैं दोस्तों। और अपर एज जो रहती है दोस्तों वुमेन के लिए जो सेपरेटेड लीगली यानी कि आपका जिसका डाइवर्स हो चुका है उस वुमेन के लिए, और इसके अलावा जो अनमेरिड है तो उनके लिए 47 रखा गया है दोस्तों एज का क्राइटेरिया। इसके अलावा जो ई डब्ल्यू एस है अभी तक उसके बारे में कोई भी समस्या का समाधान नहीं हुआ है एज के बारे में, तो अभी तक उनके लिए एज की कोई भी रिलैक्सेशन नहीं है। इसके अलावा जो कैंडिडेट हरियाणा से बिलोंग करते हैं, जिनके पास हरियाणा से डोमिसाइल है, तो वो ही सारी इन सुविधाओं का बेनिफिट उठा सकते हैं दोस्तों, वही सारे रिलैक्सेशन ले सकते हैं। फीस का जो स्ट्रक्चर रहेगा दोस्तों, जनरल कैटेगरी के लिए आपका हंड्रेड रुपीज़ रहेगा मेल फीमेल दोनों के लिए। अगर फीमेल हरियाणा से संबंध रखती है तो पचास रुपये रहेगा और S C B C E W S वालों के लिए मेल के लिए पच्चीस और फीमेल के लिए तेरह रहेगा दोस्तों। इसके अलावा एक्स सर्विसमैन के लिए और फिजिकली हैंडीकैप के लिए कोई भी चार्ज नहीं है। तो दोस्तों मैं सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी आपको देने जा रहा हूं, तो बने रहें हमारे साथ। अब देखो दोस्तों, एग्जाम का जो पैटर्न रखा गया है वो है दोस्तों रिटन एग्जाम के अंदर नब्बे मार्क्स का आपका रिटन एग्जाम होगा और दस नंबर सोशल क्राइटेरिया के मिलेंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्सपीरियंस वही सारी चीज़ें सेम है। अब की बार जो एक बदला बदलाव किया गया है दोस्तों, तो एक बदलाव किया गया है एजुकेशन क्वालिफिकेशन का और दूसरा बदलाव किया गया है एग्जाम डेट्स में। एग्जाम डेट देखो दोस्तों, अब यहाँ पे 22 जुलाई से दी गई है 18 अगस्त के बीच में। पहले यहाँ पे 22 जुलाई की बजाय आपकी चेंज थी दोस्तों 13 जुलाई के आसपास थी, तो अभी यहाँ पे चेंज कर दी गई है। तो आप देख सकते हैं एक तो ये चेंज किया गया है अब की बार और एक एजुकेशन क्वालिफिकेशन का। उसके बाद आपके पास जो एक्स्ट्रा सर्टिफिकेट है उनके लिए भी अगर आपके पास कोई है तो उनके बारे में आपको क्या बेनिफिट रहेगा वो सारे आपको बताने वाले हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। इसके अंदर आप ये यहाँ डिटेल देख सकते हैं, पूरी की पूरी डिटेल इसके अंदर यहाँ पे दिखा रखी है। अगर आपको इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है दोस्तों तो आप नीचे जाके हमारे व्हाट्सअप ग्रुप को और टेलीग्राम ग्रुप को फॉलो कर सकते हैं, जहाँ से आपको वो सारी की सारी डिटेल मिल जाएंगी दोस्तों। इसके अलावा जो आपके डॉक्यूमेंट, स्क्रूटनी ऑफ डॉक्यूमेंट के बारे में डिटेल दिखा रखी है, यहाँ पे कह रखा है दोस्तों। आपको सबसे इंपॉर्टेंट मैं दो बातें बता देता हूँ दोस्तों। एक तो जो आपके फादरलेस का बेनिफिट उठाना चाहते हैं दोस्तों, उसके लिए आपको जो पहले आपको फॉर्मेट दिया गया है तो उसी फॉर्मेट के अकॉर्डिंग ही आपको डॉक्यूमेंट तैयार करवाने हैं दोस्तों। और इसके अलावा जिसके घर में गवर्नमेंट जॉब नहीं है, नो गवर्नमेंट जॉब, तो उसको सेल्फ डिक्लेरेशन डॉक्यूमेंट ही अपलोड करना है दोस्तों। उसके लिए आपके पास ये कंडीशन नहीं है कि आपको किसी एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के पास जाके बनवाना पड़ेगा। तो वो एचएसएससी की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग दोस्तों उसको कैंसिल कर दिया गया है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, आपके पास कोई भी डिग्री है या कोई भी डिप्लोमा है या फिर आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट है तो वो आपके पास रिकॉग्नाइज होना चाहिए दोस्तों हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा, या फिर अगर आपके पास बाहर की डिग्री है तो अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं आप, तो आपके पास यूजीसी से अप्रूव्ड डिग्री होनी चाहिए दोस्तों। तो ये आपके पास सारी की सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है जो नोट करने योग्य हैं। इसके अलावा आप देख सकते हैं आपके जो एप्लीकेशन है वो किस किस रीजन से कैंसिल हो सकती है। अगर आप एक से ज़्यादा फॉर्म अप्लाई करते हो तो आपका फॉर्म, आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट रिजेक्ट होने के ज़्यादा चांस बढ़ जाते हैं। एप्लीकेशन इनकम्प्लीट रह जाती है तो भी आपका कैंसिल होने के, फुल फीस अगर आप नहीं डिपॉजिट करते हो तो इस वजह से भी कैंसिल हो सकता है आपके पास। अगर आपके पास क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग हिंदी संस्कृत आपके पास एडवर्टाइजमेंट के अकॉर्डिंग नहीं है टेंथ के अंदर तो भी आपका कैंसिल हो सकता है। इसके अलावा जो आपकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन आपकी कट ऑफ डेट के अकॉर्डिंग रखी गई है तो उस डेट के अंदर अगर आपके पास एकेडमिक क्वालिफिकेशन नहीं है तो आपका फॉर्म कैंसिल हो सकता है। तो दोस्तों ये पॉइंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा जो कैंडिडेट अभी प्लस टू के अंदर हैं और जिनका रिजल्ट रुका हुआ है किसी भी एक सब्जेक्ट का या फिर किसी भी दो सब्जेक्ट का किसी भी वजह से, तो उनके लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। लेकिन अगर वो लास्ट डेट से पहले पहले आपका रिजल्ट क्लियर हो जाता है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं रही, रहेगी दोस्तों, आप भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास कितने भी एसेंशियल जितने भी एक्स्ट्रा सर्टिफिकेट है उसके लिए कोई भी आपको अलग से बेनिफिट नहीं दिया जाएगा। यहाँ पे कुछ नहीं लिख रखा दोस्तों कि आपके पास अलग से जो बेनिफिट होगा कि आपके पास कोई भी अलग से डॉक्यूमेंट है तो उसका अलग बेनिफिट दिया जाएगा। तो आपके पास अगर कंप्यूटर का डिप्लोमा है या नहीं है तो आपके पास उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता दोस्तों, यहाँ पे कोई प्रीफरेंस नहीं दी जाने वाली आपके लिए। तो इसके अलावा आपके पास जैसे स्पोर्ट्समैन है या फिर कुछ और है तो उसके लिए जो अलग वैकेंसी होती है तो उसका अलग ही प्रावधान होता है दोस्तों। अगर आपके पास मास्टर डिग्री है या फिर कुछ और है तो उसका भी कोई बेनिफिट नहीं दिया गया कि आपको यहाँ पे इतने मार्क्स का बेनिफिट यहाँ पे मिलेगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं सारी की सारी डिटेल यहाँ पे पाँच पाँच मार्क्स के बारे में सारी डिटेल दिखा रखी है आपको, तो ऐसा कोई भी इन्होंने नहीं दिखाया है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं इस वीडियो के अंदर आपका कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट कर दें। इसके अलावा आपकी कोई भी राय है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अच्छी नहीं लगी तो वीडियो को डिसलाइक करें, लेकिन वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, ताकि जितने भी फ्रेंड्स अभी तक ये नहीं पता कर पाए हैं कि अभी तक क्लर्क की वैकेंसी निकली है और कितनी पोस्ट है, तो पूरी डिटेल के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। तो बने रहें ऐसे ही हमारे साथ। अपकमिंग वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लें और रेड बटन को सब्सक्राइब कर लें। Thank you दोस्तों।